ज़िंदगी में खुशियाँ, सफलता, खुद का प्यार चाहिए तो जितनी जल्दी हो सके प्रकृति को अपना लें और विकृति को छोड़ दें तो खुद का प्यार खुद से ही मिल जाएगा। Hello hello friends, good morning. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब बढ़िया होंगे, चकाचक होंगे। तो आज फिर साढ़े चार बजे से मेरी दिनचर्या शुरू हो गई है। तो कैसे साढ़े चार बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक हम अपना सारा घर का काम निपटाते हैं, बिना किसी के मदद के, बिना कोई हेल्पर के। हाँ फ्रेंड्स, अपनी हर दिन ऊर्जा, उत्साह और उमंग से भर लिया तो हमारे वर्तमान में तो उमंग होगी ही होगी और हमारा भविष्य में भी खुशियाँ और उमंग भरी पड़ी मिलेगी हमें। ये कहते हैं ना कि अपनी फाउंडेशन मतलब अपनी नींव सही कर ली, अपनी आदतों में थोड़ी सी सुधार करके तो हमारा नींव हमेशा के लिए मजबूत हो जाएगा, जिसके कारण उमंग और खुशियाँ की कोई कमी नहीं होगी, ना भविष्य में और ना ही वर्तमान में। सुबह सुबह की हमारे ये वीडियो जो है, सुबह सुबह वाली वीडियो हमारे चैनल nitu sweet home पर बहुत सारा मिलेगा देखने को। तो चलिए देखिए। और मैं मैं ये तो नहीं कहूँगी कि सभी ये दिनचर्या अपने अपनाएँ, क्योंकि बहुत तो बहुतों के लिए ये बहुतों का अपना पर्सनल सिचुएशन ऐसा होता है कि पॉसिबल नहीं होता है। लेकिन बहुत तो मतलब किसी के छोटे बच्चे हैं तो ठंड में पॉसिबल नहीं है उनके लिए, कोई हार्ट का पेशेंट है तो उनको तो खैर परहेज, बहुत ज़्यादा परहेज चाहिए होता है। ये अभी वाला, अभी जो जिस तरह का ठंड है ना, कनकनी वाला ठंड, तो उनको परहेज़ चाहिए होता है। मैं ये नहीं कहूँगी कि सबको ही उठना चाहिए, लेकिन हाँ, जो सही हैं, जिन जो बहुत सी ऐसी महिलाएँ हैं कि अपने आलस और अपने आलस के कारण अपने जीवन में नकारात्मक सोच के कारण कहीं ना कहीं ये भूल जाती हैं कि सुबह उठना कितना ज़्यादा ज़रूरी है हमारे खुद के लिए, अपने घर के लिए। अब मैं ये तो नहीं कहूँगी कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि महिलाओं का दिनचर्या में थोड़ी सी बदलाव आए तो इसका क्या फ़ायदा मिलता है, ये धीरे-धीरे खुद ही पता चलने लगता है। जो लोग सुबह नहीं उठते वो लोग अपनी ज़िंदगी का ऐसा पल खो देते हैं जो कि फिर से नहीं आता है वो पल। आज की सुबह आज ही ख़त्म हो जाएगी, कल फिर कल का सुबह आएगा, आज का सुबह फिर लौट के नहीं आएगा। मेरा कहने का यही मतलब था। और इन्हीं सब के बीच सबसे अच्छी बात, जब हम खुश होकर उठेंगे, अच्छा महसूस करने लगते हैं, तो अपने सारे काम को अच्छी तरीके से करने लगते हैं, तो खुद में खुद में खुद को पसंद करने लगते हैं, इतना कि अपने आप के लिए आह की आवाज़ निकलता है, खुद ही मुँह से आवाज़ निकलता है। जब सारा काम कर लेते हैं तो ऐसा देखते हैं ना काम अपना घर में नज़र घुमा के तो लगता है आह मेरा काम हो गया, मेरा मुँह से निकलता है, इसलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ। तो मेरा यहाँ पे अब स्नान उस्नान हो गया, स्नान के बाद अब पूजा पाठ होगी। तो चलिए आप लोग भी दर्शन कर लीजिए, पूजा पाठ तो हो ही गया था। और अब हम चलते हैं सीधे आप किचन में आप लोग से मिलते हैं। और आज बनाने जा रहे हैं कुछ स्पेशल। स्पेशल मतलब अभी तो खैर सब्जियां बहुत ज़्यादा मिल रही है, मैं ये नहीं कहूँगी कि सब्ज़ी अभी नहीं है घर में तो ये बना लीजिए, नहीं, ये अभी मुमकिन नहीं है। सभी के घर में हरी हरी सब्जियां बहुत आती होंगी, लेकिन आज मैं बनाने जा रही हूँ ये छोटे वाले बेबी आलू है ना, बेबी मतलब पोटैटो, वो छोटे वाले आलू का कुछ सब्जी बनाएंगे। तो बहुत दिनों से ये मन कर रहा था, लेकिन सब्जियां आज है फिर भी छोड़िए हटाइए, जो है सो है, जो मन करेगा बनाएंगे। और लेकिन आज आलू का तो हम बनाएंगे ही बनाएंगे, सिर्फ आलू की सब्ज़ी। वो ना अभी नया आलू आ रहा है तो बहुत मन हो रहा था, बहुत दिनों से जब देखते थे तो लगता था कि बना लें, लेकिन बना नहीं पा रहे थे। लेकिन आज हम बनाएंगे, चाहे मुझे अपने रसोई में आज दो सब्जियां क्यों ना बनानी पड़े, लेकिन मैं आज बनाऊंगी। तो जो भी बनाऊंगी आप लोग के साथ शेयर करूंगी। ये आंवले वाला बुरादा है जो कि मैं सुखाती हूँ डेली, कभी-कभी तो आटे में डाल के बना देती हूँ, लेकिन जब नहीं डाल पाती आटे में तो फिर ऐसे करके सुखा देते हैं इसको, जो जूस पीते हैं ना आंवले का पानी, बस वही। उसके बाद अब मेरा यहाँ पे चाय भी बन गया था और आलू भी हम चढ़ा दिए उधर कुकर में उबल जाए। और ये जो टमाटर देख रहे हैं ना, तीन पांच टमाटर था ऊपर फरा हुआ था मेरे खुद के पेड़ में, किचन गार्डन जो लगाए हैं ऊपर, बस उसी में। लेकिन दो टमाटर कोई खा गया, मतलब चूहा हुआ कोई खा गया। और ये घर का ही जो बैगन है वो, इसको इस टाइप का शेप में हम काट लिए थे, इसकी लंबाई और ऊंचाई देखिए ऐसा रहेगा। तो आज बैगन की कलौंजी हम बहुत बार शेयर किए हैं आप लोग के साथ। तो ये बैगन की कलौंजी नहीं है, बस सूखी वाली वो जो लटपट ग्रेवी वाली सब्जी होती है ना, बस वही बनाने जा रहे हैं। तो बस बैगन को ये वाला शेप में काटे और सिर्फ तेल हम डाले हैं, इसको बनाते हैं। तो खैर आलू की सब्ज़ी तो बनाएंगे ही, लेकिन बैगन आज तोड़ दिए थे, निमिक पापा ही सुबह तोड़ के गए थे। तो हम सोचे ये वाला जो बासी हो जाए तो फिर ठीक नहीं है, जब घर का है तो इसे ताज़ा ताज़ा ही बना के खा लेना चाहिए। तो इसीलिए हम बैगन भी एक साइड बना दिए और आलू तो उबाल ही लिए थे। तो मेरा उधर बैगन जब तक भून रहा था तब तक हम आलू सोचे छील लेते हैं। तो यहाँ छीलने लगे थे और बैगन भी देख रहे थे, लेकिन बैगन बहुत जल्दी बनता है, इसीलिए डर भी लग रहा था कहीं ये लग ना जाए नीचे से। तो बस यहाँ पे उसको चला रहे थे, फिर आलू हम छोड़ दिए कि ना बाबा ना, आलू के चक्कर में ये बैगन ना ख़राब हो जाए।
बस इसीलिए और यहाँ हम तेल से बैगन को फिर निकाल लिए हल्का सा फ्राई करके। बस देखिए इसका टेक्सचर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। उसके बाद फिर से इतना तेल बच गया था, क्योंकि बैगन बहुत ज़्यादा तेल मसाला बर्दाश्त नहीं करता, उसे बहुत ही कम तेल और मसाला में ही बहुत स्वादिष्ट बनता है। बस यहाँ पे थोड़ा सा हम सरसों का फ़ोरन दिए, एक सूखी मिर्च दिए और थोड़ा सा ही मसाला मतलब आधा चम्मच के करीब जो पीसते हैं ना जीरा और काली मिर्च, बस वही वाला मसाला। उसके बाद दिए इसमें हल्दी पाउडर और थोड़ा सा दिए हैं इसमें चाट मसाला, थोड़ा सा खट्टापन इसमें आएगा। और बिना लहस मतलब प्याज और बिना टमाटर का ही ये वाला बनेगा सब्ज़ी। सब्ज़ी क्या वो लटपट वाला, बैगन का ऐसा ही मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। वैसे भी आलू का सब्ज़ी बनाएँगे ही तो ये वाला ऐसे ही बना देते हैं, एक ग्रेवी या एक सूखी वाली सब्ज़ी हो जाएगी। तो बस यहाँ पे हम बैगन को डाल दिया और आज का जो मेरा खाना बनेगा, नाश्ता बनेगा, वो साथ ही साथ ना मतलब लंच और नाश्ता दोनों चल रहा है, क्योंकि आज मुझे बहुत ज़्यादा काम है। क्या काम है वो आप लोग को लास्ट में बताते हैं कि क्या काम है। तो इसीलिए हम खाना जल्दी जल्दी निपटा रहे थे। बस इसमें थोड़ा सा पानी डाले और ये बैगन को हम डाल दिए। बस थोड़ा सा हल्का सा ग्रेवी वाला, ग्रेवी ज़्यादा नहीं, बस वो वाला नहीं होता है, हाँ, थोड़ा सा मिक्स मिक्स वाला टेक्सचर वाला सब्जी, बस वही सूखी सब्जी बनाएंगे। तब तक आलू भी इधर छील ले रहे हैं। और अभी जो नया आलू आ रहा है ना तो बहुत अच्छा लगता है, छीलते समय ही मन करता है एक दो खा ले। जिसको आलू पसंद है उनको तो लगता ही होगा। तो चलिए पहले आलू छीलते हैं, उसके बाद आप लोग से फिर बातें करते हैं। तो आलू तो मेरा सारा छिला गया था। उसके बाद यहाँ पे अब देख लेते हैं बैगन। तो देखिए हमारा बैगन कैसा बना है, ये वाला ऐसा ही चाहिए था, बिल्कुल ऐसा ही चाहिए था। अब हम गैस ऑफ कर देंगे। उसके बाद इसको, और यहाँ देखिए आलू को भी हाथ से ही फोड़ ले रहे हैं। बस आलू को फोड़ लेना है, ज़्यादा उसमें पीस पीस वाला कटिंग नहीं काटेंगे, क्योंकि अभी जो नया आलू है ना वो उबलने के बाद भी उसमें थोड़ा सा कड़ा कड़ा टाइप का रहता है। उसके बाद फिर से चढ़ा दिए हैं, यहाँ आयरन का कढ़ाई में बनाएंगे। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा सरसों का तेल डालें। हम लोग मिडिल क्लास फैमिली जितना भी सब्जी बना लो, रेसिपी बना लो, कुछ भी बना लो, ज़्यादातर सरसों का तेल ही यूज़ करते हैं। तो बस सरसों का तेल में थोड़ा सा राई, थोड़ा सा जीरा का फ़ोरन डाले हैं, तो मतलब तड़का लगाए हैं। और उसके बाद हरी मिर्च को ही जो लाल हो गया था बस उसको डाल दिए, सूखी मिर्च नहीं डाले हैं। बस वो थोड़ा सा तड़क जाए, उसके बाद इसमें डालें छोटा छोटा सा, बिल्कुल छोटा सा प्याज, एक एकदम छोटा सा वाला प्याज था और एकदम छोटा छोटा वाला काट के डाले हैं, बिल्कुल चॉप नहीं किए हैं, बहुत ज़्यादा महीन, बहुत ज़्यादा पिसा हुआ नहीं चाहिए, हल्का सा इसमें जो आएगा ना वो चाहिए। और आधा टमाटर लिए, बड़ा टमाटर था इसलिए आधा टमाटर हम इसमें छोटा छोटा काट के वो भी डाल दिए। दोनों टमाटर और प्याज साथ में भूनेंगे, बहुत ज़्यादा इसको नहीं भूनेंगे, हल्का सा ही भूनेंगे। उसके बाद ही जो फोड़ा हुआ आलू था ना वो डाल दिए और आलू प्याज टमाटर अब तीनों साथ में ही भूनेगा, अभी इसमें कोई मसाला नहीं डाले हैं। तीनों साथ में ही भूनने के बाद ऐसा हो गया था इसका टेक्सचर।
और ये अब इसमें हम जो मसाला है थोड़ा बहुत हल्का मसाला डालेंगे, बस इसमें डाले हैं हल्दी और थोड़ा सा जीरा पाउडर डालें और थोड़ा सा वो वाला मसाला जो हम पीस के रखते हैं, गीला वाला, वो पीस, पिसा हुआ मसाला डालें। मतलब उसमें है जीरा है, काली मिर्च है और थोड़ा सा लहसुन है, बस और कुछ नहीं है। बस इतना ही मसाला डाले हैं। उसके बाद इसको अच्छे से भूनेंगे कि ताकि इसका मसाला भी भुन जाए। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे ढेर सारा पानी। और ये ना आलू का जो कहते हैं ना, वो ग्रेवी वाली सब्ज़ी जिसको पूरी के साथ खाते हैं अधिकतर ये में होटल में ना अधिकतर समोसे के साथ ये वाला सब्ज़ी देता है, ऐसा ही सब्ज़ी देता है, बस वैसा ही सब्ज़ी आज बनाने का कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे उबल रहा था, बस ये वाला टेक्सचर रखेंगे ताकि इसको ना जब ऑफ़ करेंगे ना तो ये जब ठंडा होगा तो इसका अपने आप थोड़ा सा थिकनेस आएगा। तो बहुत ज़्यादा थिक मुझे नहीं चाहिए था, बस इतना ही चाहिए। बस यहाँ पे हम गैस ऑफ़ कर दिए हैं और ऑफ़ करने के बाद अब इसको हम फटाफट से इस कढ़ाई से निकाल लेंगे, नहीं तो फिर इसका कलर अपना काला हो जाएगा। लोहा का कढ़ाई है ना, तो लोहा अपना कलर छोड़ेगा तो सब्जी में ये काला काला हो जाएगा। तो बस यहाँ पे मेरा दोनों सब्जी बन गया था और जल्दी से हम फटाफट से आज नाश्ता और खाना दोनों एक ही साथ खाएँगे और उसके बाद फिर लगेंगे अपना काम में। क्या काम में लगेंगे? तो खैर गड़बड़ तो हुआ था आज मुझे। और यहाँ पे देखिए धनिया पत्ता की चटनी भी पीसे थे, बैगन का सूखी वाली सब्जी, धनिया पत्ता की चटनी और रोटी। रोटी तो एक ही लिए हैं क्योंकि चावल आज साथ में ही खा लेंगे, फिर दोबारा से नहीं खाएँगे क्योंकि थोड़ा हल्का सा लेट हो ही गया था। तो ये था हमारा आज का लंच और नाश्ता दोनों। तो बहुत ही अच्छा लगा था, टेस्टी लगा था। तो चलिए पहले खा लेते हैं, उसके बाद फिर आप लोग को बताते हैं कि क्या हुआ था आज। तो ये जो वीडियो वीडियो है ये रात का ही है। रात में हम मेह, ये मेहंदी का पाउडर मंगवाए थे फूलने के लिए देने, बाल में लगाना था, इसीलिए आज हम लंच और नाश्ता दोनों साथ में जल्दी जल्दी बनाए कि कर लेंगे। लेकिन रात में हो गया ना, बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया। क्या हो गया ना कि सारा इंतज़ाम करने के बाद आंवला पानी डाल रहे हैं इसमें, चायपत्ती का पानी खोला है, सारा इंतज़ाम करने के बाद मुझे पता चला कि मेहंदी का पाउडर नहीं, ये मेहंदी का कलर लिक्विड लाए हैं पतंजलि का। जब पैकेट फाड़े तब मुझे उसमें से जब निकला लिक्विड, तब हम उसमें पढ़े, ध्यान दिए, तो ये हो गया मुझे। मतलब ना बहुत ज़्यादा वो ना, मतलब करो कुछ सोचो कुछ और जब होता है कुछ है तो थोड़ा सा मूड ख़राब हो जाता है। लेकिन क्या करें, अब कलर ही कल लगाएंगे, मतलब आज लगाएंगे, कल का मतलब आज लगाएंगे। तो बस यहाँ पे सारा इंतज़ाम कर दिए और अब आज का वीडियो हम यहीं पे एंड करते हैं। टाटा बाय बाय कहने का भी टाइम हो गया, फिर मिलते हैं आप सबसे कल।